दोस्तों, क्या आप जोड़ों के दर्द से परेशान हैं या फिर सर्दी के मौसम में आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो गई है या फिर आपके अंदर कैल्शियम की कमी है या मौसमी बीमारियों ने आपको जकड़ लिया है, तो दोस्तों घी में भून कर खाएँ ये एक चीज़। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी रेमेडी के बारे में बताएंगे जिसका सेवन करके आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं। सर्दी खांसी हो गई है आपको, उसमें ये सही रहेगा नुस्खा, या फिर आपको बीमारियों ने जकड़ लिया है, मौसमी बीमारी अक्सर हो जाती हैं मौसम चेंज होते ही, तब आपने इस नुस्खे का सेवन करना है। इस नुस्खे के सेवन से दोस्तों आप कैल्शियम की कमी को दूर कर सकते हैं, हड्डियों को मजबूत बना सकते हैं। जोड़ों के दर्द से परेशान हैं उसमें भी ये बहुत ही राहत दिलाएगा ये नुस्खा। तो चलिए आपको बताते हैं वो नुस्खा कैसे बनेगा और क्या-क्या फ़ायदे आपको मिलेंगे। दोस्तों, जो आज का नुस्खा है वो बनेगा लहसुन से। भारतीय व्यंजनों में लहसुन का अक्सर प्रयोग किया जाता है, हर घर में इसका यूज किया जाता है। दोस्तों, इसमें यही कमी होती है कि इसकी सुगंध अच्छी नहीं होती, बाकी इस अवगुण के अलावा इसमें कोई और अवगुण नहीं होता, यानी गुणों का खजाना है लहसुन। दोस्तों, इसके सेवन से आप अपनी बीमारियों को सही कर सकते हैं। एक समय था जब आज की तरह जगह-जगह दवा की दुकानें नहीं थी, उस समय लहसुन का इस्तेमाल करके अपनी बीमारियों को लोग ठीक करते थे। दोस्तों, लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल गुण, एंटी फंगल, एंटीवायरल गुण भरपूर मात्रा में होते हैं और इसमें एलिसिन और सल्फर यौगिक भी होते हैं, जिसके कारण ये हमारी health को सुधार कर रखते हैं। लहसुन में एजोइन और एलीन कंपाउंड भी पाया जाता है, जो लहसुन को असरदार औषधि बनाते हैं। इन यौगिकों और तत्वों की वजह से ही लहसुन औषधीय गुणों से भरपूर होती है। दोस्तों, लहसुन में इतनी शक्ति होती है कि वो किसी भी संक्रमण को दूर कर देती है। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस-किस बीमारी में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। बाद में हम आपको बताएंगे कि आपने नुस्खा कैसे बनाना है। वजन घटाने के लिए दोस्तों आप लहसुन का प्रयोग कर सकते हैं। लहसुन में एंटी ओबेसिटी गुण होते हैं, इस गुण के कारण ये मोटापे को कम कर देती है, फैट बर्न हो जाता है यदि आप इसका सेवन करते हैं। दोस्तों, मक्खन की तरह मोटापा पिघल जाता है, आप इसका सेवन एक बार ज़रूर करके देखें। हाई ब्लड प्रेशर जिन लोगों को रहता है वो भी इसका यूज़ कर सकते हैं। लहसुन में बायोएक्टिव सल्फर यौगिक होते हैं, जिसके कारण ये हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में करके रखता है। जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहता है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। पुरानी से पुरानी लहसुन में दोस्तों कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने के गुण पाए जाते हैं। दिल के लिए ये बहुत ही बढ़िया है। हृदय को स्वस्थ रखने के लिए दोस्तों आप लहसुन का प्रयोग भलीभांति कर सकते हैं। जिन लोगों को डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए भी इसका सेवन किया जा सकता है। दमा जिन लोगों को है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। यदि दमा भी है और एलर्जी है तब आपने इसका सेवन अपने डॉक्टर से पूछ कर करना है। सर्दी जुकाम हो गया है, आपको बुखार रहता है, तब आपने लहसुन का सेवन करना है।
कैंसर के लिए भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए और गठिया से छुटकारा पाने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। लहसुन में मौजूद सल्फर यौगिक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण और एंटी आर्थराइटिस प्रभाव होते हैं। इसकी मदद से गठिया का जोखिम कम हो सकता है। लीवर को स्वस्थ बनाने के लिए दोस्तों आप इसका सेवन कर सकते हैं। आपने अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना है, इम्यूनिटी बूस्ट करनी है, तब आप इसका सेवन कर सकते हैं। आंतों के लिए भी बहुत बढ़िया नुस्खा है। अल्जाइमर जिन लोगों को है वो भी इसका यूज़ कर सकते हैं। अल्जाइमर यानी मस्तिष्क संबंधी बीमारी होती है जिसमें लोगों को भूलने की बीमारी हो जाती है। ऐसे में एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर लहसुन का सेवन किया जा सकता है। आंखों के लिए बहुत बढ़िया रेमेडी है। आयरन और जिंक की कमी जिन लोगों को है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। कान के दर्द के लिए इसका यूज किया जा सकता है। मुंह के स्वास्थ्य के लिए इसका यूज किया जा सकता है। जिन लोगों को पाइल्स की प्रॉब्लम है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। यहाँ तक कि दोस्तों अगर आप अपनी ब्यूटी को बढ़ाना चाहते हैं तब भी आप इसका भली भांति प्रयोग कर सकते हैं। झुर्रियाँ इससे ख़त्म हो जाएंगी यदि आप इसका सेवन करते हैं। बालों के लिए बहुत ही बढ़िया नुस्खा है। बालों के लिए लहसुन कमाल का नुस्खा है। तो दोस्तों इतने सारे फ़ायदे मिलते हैं हमें लहसुन से। अब बात आती है कि आपने लहसुन का सेवन कैसे करना है। आपने क्या करना है, सुबह खाली पेट दो लहसुन की कलियां लेनी है और इनको छील लेना है। छीलने के बाद इसको अच्छे से धो लें। अब क्या करना है, गैस पर रखना है, एक तवा रख सकते हैं या फिर पैन रख सकते हैं। इसमें आपने आधा चम्मच देसी घी डालना है। देसी घी का ही इस्तेमाल करेंगे इस रेमेडी को बनाने में। और घी में आपने लहसुन डालनी है और सिम गैस पर भूनना है। जब ये भून जाए, अच्छे से रोस्ट हो जाए, तब आपने इसको निकाल लेना है किसी कटोरी में, बर्तन में, और इसको थोड़ा सा कूट लें। कूटने के बाद दोस्तों दो मिनट के बाद आपने इसका सेवन करना है। या तो आप दूध के साथ इसका सेवन कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप इसको ऐसे ही चबाकर खा सकते हैं। बाद में आप दूध चाय जो भी आपने लेनी है पंद्रह बीस मिनट के बाद आप ले सकते हैं। इसके सेवन से दोस्तों आपका डाइजेशन भी सुधरेगा, बहुत बढ़िया हो जाएगा आपका पेट, पेट से जुड़ी बीमारियां सब ख़त्म हो जाएंगी। तो देखा दोस्तों आप इस नुस्खे से कितने रोगों को सही कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपको भी ये सारी प्रॉब्लम्स हैं तो आप अपने घर में ये नुस्खा तैयार कर सकते हैं और इसका सेवन कर सकते हैं। सेवन आप पंद्रह दिन ज़रूर करें। पंद्रह दिन में दोस्तों आपको रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की हमारी वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेमेडी के साथ। तब तक धन्यवाद।